आइए दोस्तों समझते हैं कि वास्तु दोष हम अपना, अपने घर का कैसे दूर कर सकते हैं। अगर हम इस प्रकार करते हैं जैसा मैं आपको बताऊंगा तो हमारा वास्तु 30 परसेंट स्वतः ही ठीक हो जाता है, मकान की दिशा कैसी भी हो। अगर हम खाना खाते समय अपना फेस पूरब या उत्तर को रखते हैं तो वह बहुत शुभदायी फल देता है, हमको स्वास्थ्य मिलता है। उसी प्रकार से अगर हम अपने को ड्रेसिंग करते समय, अपना मेकअप करते समय अगर हमारा मुख उत्तर या पूर्व होता है तो वह भी हमको मेंटल टेंशन नहीं देता है और हमको सजने सजने संवरने में सहायक होता है। उससे हमारे फेस पर क्रांति आती है। इसी तरह से अगर घर में खाना बनाते समय स्त्री हो या पुरुष हो, उसका मुख ईस्ट को होता है तो वह भी बहुत सुखदायी होता है। कारण क्या है कि जब हमारा फेस पूरब की तरफ होता है तो खाना स्वादिष्ट बनता है, वो खाने वाले को खाने में मजा आता है तो उसकी हेल्थ बनती है। स्वस्थपूर्ण जीवन व्यतीत करते हैं तो घर में खुशहाली आती है और खुशहाली आने से सब कुछ अच्छा होता है। इसी तरह से अगर हम दक्षिण की तरफ सर करके सोते हैं, दक्षिण की तरफ सर हो, हमारे पैर उत्तर की तरफ हो, तो हमको अच्छी नींद आती है और हम टेंशन फ्री जिंदगी जीते हैं। तो दोस्तों इन चीज़ों को अपनाइए। Thank you.